वार्ड संख्या 35 की महिला से भाई ने किया झगड़ा तो छोड़ा घर, धर्मस्तूप के पास मिली बेहोशी की हालत में, पुलिस पहुंची मौके पर। Churu के वार्ड संख्या 35 की एक 33 वर्षीय महिला से रविवार को उसके भाई ने झगड़ा किया तो वह घर छोड़कर बदहवास हालत में रविवार को धर्मस्तूप के पास कोऑपरेटिव बैंक के पीछे पहुंच गई, जहां पार्किंग में खड़े वाहनों के बीच वह लोगों को बेहोशी की हालत में मिली। कुछ ही देर में किसी अनहोनी की आशंका के बीच वहां लोग इकट्ठा हो गए। सूचना के बाद मौके पर कोतवाली और महिला पेट्रोलिंग पुलिस जुलू टीम पहुंची। होश में आने के बाद 33 वर्षीय महिला आशा ने बताया कि करीब साढ़े तीन साल पहले उसके पति की सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी, जिसके बाद से ही वह अपने माता पिता के घर Churu के वार्ड 35 में रह रही है। उसका भाई और भाभी उसे झगड़ा कर परेशान करते हैं। भाई उससे छोटी छोटी बात पर मारपीट भी करता है। रविवार को भी उसके भाई और भाभी ने उससे झगड़ा किया और झूठे मुकदमे में फंसाने की धमकी दी, जिससे आहत होकर वह नंगे पांव ही घर से निकल गई। सूचना के बाद मौके पर पहुंची महिला पेट्रोलिंग जुलू टीम तथा कोतवाली पुलिस ने आशा को अपनी गाड़ी में बैठाया और उसे समझाइश कर घर छोड़कर आए।